कैसे हो आप सब? आज की वीडियो यामाहा की लेजेंड बाइक RX 100 के रीलॉन्च के बारे 2022 में न्यूज़ थी कि यामाहा इंडिया में फिर से दोबारा RX 100 पे वर्क शुरू कर चुका है एंड जल्द इसे लॉन्च भी किया जाएगा। RX 100 को डिसकंटिन्यू करे अब लगभग लगभग 27 ईयर्स हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इस बाइक की फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है, जिसको देखते हुए Yamaha RX 100 को जल्द इंडिया में इंट्रोड्यूस करेगा। तब इसे स्टिक नॉर्म के कारण डिसकंटिन्यू किया गया था, बट अब इस बाइक में आपको B S seven compliant engine मिलेगा। होगा ये बाइक मॉडर्न रेट्रो, जिसे आज की जनरेशन के हिसाब से रेडी किया जाएगा। तो आज मेरे पास new R X one hundred new generation के न्यू अपडेट है, इसकी ओवरऑल फाइनल लुक की लीक फोटो हो चुकी है। तो आपको इस वीडियो में इस बाइक की फाइनल लुक देखने को मिलेगी। ओवरऑल डिज़ाइन इस बाइक का कैसा होगा देखने में, upcoming Yamaha R X one hundred new generation model का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा, ओवरऑल लुक कैसी होगी एंड इस बाइक का प्राइस कितना रहेगा। लेटेस्ट बाइक की अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। ये है अपकमिंग न्यू RX100 की ऑफिशियल लीक फोटो। देखने में ये बाइक काफ़ी रेट्रो एंड मॉडर्न भी है। बाकी ओवरऑल इस बाइक की लुक आपको कैसी लगी है देखने में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्या ये लुक ज़्यादा अच्छी है या फिर पुराने वाली RX100 की लुक ज़्यादा अच्छी थी? बट न्यू RX100 का डिज़ाइन पुराने वाली RX100 से मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। फ्रंट में राउंड रेट्रो स्टाइल हेडलाइट है, राउंड इंडिकेटर के साथ। सस्पेंशन में टेलीस्कोपिक फोक होगा फोक गेटर्स के साथ। सीट इस बाइक में आपको सिंगल मिलेगी प्रीमियम लेदर फिनिश में। फ्यूल टैंक काफ़ी स्लीक होगा कर्व लुक में। मीटर क्लस्टर इस बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है। जो पुराने वाली RX100 था उसमें आपको एनालॉग मीटर कंसोल मिलता था। एग्जॉस्ट भी इस बाइक में आपको अपराइट लिफ्टेड पोजीशन में मिलेगा। पुराने वाली RX100 में आपको स्पोक व्हील्स मिलते थे, but new RX100 में आपको स्पोक अलॉय व्हील्स मिलेंगे। मैकेनिकल कंपोनेंट ब्लैक्ड आउट होंगे जैसे engine, suspension, alloy wheel, handle bar and exhaust. Suspension front में होगा टेलीस्कोपिक फोक एंड रियर में आपको ड्यूल शॉक ऑब्जर्वर मिल जाएगा। किक स्टार्ट की ऑप्शन इस बाइक में आपको नहीं मिलेगी एंड इस बाइक का टायर साइज काफ़ी ब्रॉड रहेगा। सो बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे। तो इंजन इसमें 102 सीसी एयर कूल्ड इंजन मिलेगा जो कि पावर जनरेट कर देगा 11.3 एचपी तक। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी होगी 10 लीटर तक एंड सीट हाइट इस बाइक में आपको लो देखने को मिलेगी। New R X one hundred new generation की अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको राउंड एलईडी हेडलाइट सेटअप के साथ राउंड डिजिटल मीटर कंसोल मिलेगा, जिसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी ऑफर करी जाएगी। स्पोक अलॉय व्हील के साथ इसमें आपको राउंड मिरर्स भी मिलेंगे एंड इस बाइक में आपको फ्लैट सिंगल सीट भी मिल जाएगी प्रीमियम लेदर फिनिश में। एंड इस बाइक में आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम भी मिलेगा। टॉप स्पीड ये बाइक जनरेट कर देगा 110 किलोमीटर पर आवर तक एंड ओवरऑल माइलेज इस बाइक में आपको मिल जाएगी 55 किलोमीटर पर लीटर तक।
कलर ऑप्शन इसमें मेटेलिक शेड से लेकर मैट फिनिश में मिलेगी। New R X one hundred next generation model की अगर हम प्राइसिंग की बात करेंगे तो इसका प्राइस अप्रोक्सीमेट रहेगा वन लाख थर्टी थाउज़ेंड तक। अगर आप पुराने वाले आर एक्स वन हंड्रेड को भी बाय करेंगे आज की डेट में, उसका भी लगभग लगभग प्राइस है वन लाख रुपीज़ तक। तो मेरे हिसाब से इस बाइक की प्राइस रेंज कम्प्लीटली जस्टिफाइड रहेगी इस बाइक के वैल्यू के हिसाब से, क्योंकि इसकी फ़ैन फॉलोइंग भी काफ़ी ज़्यादा है। एंड इस बाइक का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा, क्योंकि आप में से काफ़ी भाई लोग इस बाइक की लॉन्च की वेट कर रहे हैं, वो भी काफ़ी लंबे समय से। तो इसका लॉन्च आपको इसी साल में देखने को मिलेगा 2023 में, फेस्टिवल सीजन में, अराउंड अगस्त या फिर सितंबर तक। एंड ये बाइक आप में से कौन-कौन भाई लोग बाय करेंगे ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी भी बाइक के रिलेटेड, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। Till then take care of you and ride safe.